अगर आप लोगों ने सेट के बारे में पढ़ा है तो सेट थ्योरी आप लोगों ने पढ़ी होगी, जिसमें कि बताया जाता है कि set is a collection of well defined objects. अब Python में तो सब कुछ ऑब्जेक्ट होता ही है, और अगर आप लोग Python में एक ऐसा डेटा टाइप चाहते हैं जिसमें कि रिपीटेड एंट्रीज ना आ पाए तो आप लोग सेट बना सकते हैं। मैं आप लोग को एग्जाम्पल देता हूँ एक बहुत ही बढ़िया। अगर मान लो कि आप लोगों को लिस्ट कलेक्ट करनी है उन लोगों की जिनका नाम एस से स्टार्ट होता है, और मान लो आप अलग अलग लोगों से उनके नाम पूछने जा रहे हो, तो कोई आपको बताता है श्रुति, कोई आपको बताता है समर, कोई आपको बताता है शुभम। हो सकता है कि आपका एक दोस्त आपको दोबारा शुभम बता दे, तो आप नहीं चाहोगे कि इसको आप लिस्ट में ऐड करो, क्योंकि अगर 100 लोगों ने शुभम बताया तो 100 शुभम हो जाएंगे आपकी लिस्ट में। तो आप चाहते हो कि आप जो लिस्ट मेंटेन कर रहे हो उसमें जो भी आइटम्स आए वो रिपीट ना हो, इसके लिए हम लोग सेट बना सकते हैं। देखेंगे सेट के मेथड्स कौन कौन से होते हैं और क्यों यूज किया जाता है सेट। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। आप में से कई लोगों ने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा कि set is a collection of well defined objects. Well, Python में भी सेट्स कुछ इसी तरह के होते हैं। अब सेट का क्या मतलब है Python में, क्यों आया Python में सेट? कभी-कभी हमको एक ऐसी वैल्यू, अ, कुछ ऐसी वैल्यूज़ कलेक्ट करनी पड़ती है जिनको हम चाहते हैं रिपीट ना हो। मान लो कि मैं आपसे पूछना चाहता हूँ उन लोगों की एम्प्लॉय आईडी जिन लोग को ऑलरेडी गिफ्ट मिल गया है, ठीक है। अब आपसे ये बोला जाता है कि यार आप रिपोर्ट करो जिस जिसको गिफ्ट ऑलरेडी मिल गया है। मान लो एक कंपनी है, वो सारे एम्प्लॉयज़ को एक बार थैंक्स गिविंग का गिफ्ट देना चाहती है और आपको इंश्योर करना है कि एक से ज़्यादा बार कोई भी गिफ्ट ना ले ले, तो हर एम्प्लॉय को बोला जाता है कि जिन जिन के हाथ में वो गिफ्ट देखें उनकी आईडी सबमिट करें। अगर हम ये प्रॉब्लम एक लिस्ट से सॉल्व करेंगे तो वो लिस्ट बहुत बड़ी हो जाएगी और उसमें रिपीटेड वैल्यूज़ होंगी। हो सकता है कि एक एम्प्लॉय पांच एम्प्लॉयज़ का नाम ले और दूसरा एम्प्लॉय एग्जैक्टली उन्हीं पांच एम्प्लॉयज़ का नाम ले ले, या फिर उन पांच में से तीन एम्प्लॉयज़ का नाम ले ले। तो ऐसा होने से क्या होगा कि लिस्ट बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, मेमोरी ज़्यादा लगेगी, ऐसा हम चाहते नहीं है। इसीलिए सेट डेटा टाइप आया Python के अंदर, ठीक है। तो सेट हम किस तरह से बनाते हैं, मैं अगर लिखूं s is equal to curly bracket लिखूं, मान लो मैं लिखूं टू फोर टू और सिक्स, और इसको अगर मैं प्रिंट करूं एस, तो आप लोग देखोगे कि दो हालांकि रिपीट तो हो रहा है, लेकिन, अ, जो सेट है उसको सिर्फ एक बार लेगा, तो two four two six actually two four six बन जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। तो रिपीटेड वैल्यूज़ नहीं लेता है सेट। तो वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स का सेट है ये, set is a collection of well defined objects, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, अ, सेट के बारे में, बहुत सारे मेथड्स होते हैं इसके, आप इसमें वैल्यूज़ को ऐड कर सकते हो, सब कुछ वो कर सकते हो जो आप लिस्ट के साथ करते हो in a very similar fashion, except the fact कि वैल्यूज़ रिपीट नहीं हो सकती, ठीक है। तो sets are unordered collection of data items. यहाँ पर वर्ड अनऑर्डर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ऑर्डर मेंटेन नहीं करता है। आप कभी भी ये उम्मीद नहीं रख सकते कि पहले दो आ रहा है फिर उसके बाद चार आ रहा है तो उसके बाद छः आएगा, ये ऑर्डर मेंटेन करने की कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। ये बात आप लोग को याद रखनी है। Set items are separated by commas and enclose within curly brackets, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया हुआ है, इसकी जो वैल्यूज है उनको कॉमा सेपरेटेड रखा है, and instead of square bracket जो कि हम यूज़ करते हैं अपनी लिस्ट के अंदर, या फिर पैरेंथेसिस जो कि हम यूज़ करते हैं टपल के अंदर, यहाँ पर हम करली ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करते हैं कुछ इस तरह से, और इससे पता चलता है Python इंटरप्रेटर को कि हम लोग सेट की बात कर रहे हैं। Sets are unchangeable, meaning you cannot change items of the set once created. Sets do not contain duplicate items. अब इस बात का मतलब समझना, सेट्स आर अनचेंजेबल का मतलब ये है कि अगर जहाँ पर टू है वहाँ पर मैं एट रखना चाहता हूँ तो मैं ऐसा नहीं कर सकता। एक बार टू सेट के अंदर चला गया, आप इसको एक झोला समझ लो, एक बहुत ही बड़ा सा झोला है जिसमें बहुत सारे मोती रखे हुए हैं। एक मोती आपने डाल दिया अगर तो वो झोले में मिक्स हो गया फिर, ठीक है। अब उसको आप नहीं ढूंढ के चेंज कर सकते, रिप्लेस नहीं कर सकते, ठीक है, कुछ ऐसा समझ लो आप। अब यहाँ पर इसमें ज़रूरी नहीं है कि सेट में लिस्ट की तरह, जैसे कि लिस्ट में भी हमने देखा था कि अलग-अलग डेटा टाइप की वैल्यूज़ आ सकती हैं, यहाँ भी आ सकती हैं, ठीक है। तो आप देखो कार्ला 19, फॉल्स 5.9, 19, तो 19 जो है सिर्फ एक बार आएगा, ठीक है। अब 19 स्टार्टिंग में भी आ सकता है, 19 एंड में भी आ सकता है। ऑर्डर मेंटेन करने की कोई गारंटी नहीं होती Python की, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को पता होनी चाहिए। आप देखो यहाँ पर इसका आउटपुट ये आया है, लेकिन मेरे केस में आउटपुट ये आया है, तो ऑर्डर की कोई गारंटी नहीं। आप देख सकते हो जब ये प्रोग्राम मैंने रन किया था तो ये आया हुआ आउटपुट, इसलिए मैंने लिखा, बट आप देखो आउटपुट अभी मुझे यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ऑर्डर की कोई गारंटी नहीं है, कुछ भी कहीं भी आपको देखने को मिल जाएगा। ऑर्डर जो है आप ये नहीं कह सकते कि ऑर्डर मेंटेन मुझे मिले, कोई गारंटी नहीं होती, ठीक है। Here we see that the items of set occur in random order and hence they cannot be accessed using index numbers. आप ऐसे नहीं कर सकते कि info 0, info 1, info 2 कर लो, नहीं, ये ऑर्डर मेंटेन नहीं करते हैं, ठीक है। ऑल्सो जो सेट्स होते हैं वो डुप्लीकेट वैल्यूज अलाउ नहीं करते हैं, ये तो हमने देख ही लिया, ठीक है। अभी जो क्विक क्विज है ना, शायद आप लोग का माइंड ब्लो कर दे, ठीक है, आप में से कुछ लोगों का। Try to create an empty set, check using the type function whether the type of your variable is a set or not. तो मान लो मैं हैरी नाम का एक सेट बनाता हूँ, कैसे बनाऊंगा ये आपको करना है, और उसके बाद, और वो एम्प्टी सेट होना चाहिए, और उसके बाद मैं क्या करूँगा, प्रिंट करूँगा टाइप ऑफ हैरी, ठीक है। तो आपको यहाँ पर टाइप ऑफ हैरी प्रिंट करके अगर आप देखोगे तो आपको सेट मिलना चाहिए। आप में से कई लोग ये करोगे, ठीक है, या फिर आप लोग पॉज करके ये चीज़ करो और मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में आपने क्या कोड लिखा। तो अगर आप लोगों ने ये कोड लिखा है तो ये तो एब्सोल्युटली गलत है, क्योंकि आप देखोगे जैसे ही आप ये करोगे ना और उसके बाद आप देखोगे ना तो आप भी चौंक जाओगे कि यार ये डिक्शनरी क्यों बन गई, मैंने तो सेट बनाया था। तो हमेशा याद रखना अपनी ज़िंदगी में जो डिक्शनरी है, क्योंकि डिक्शनरी और सेट का जो सिंटैक्स है उन दोनों में जब स्टार्ट करते हैं तो कर्ली ब्रैकेट से करते हैं, एंड करते हैं तो कर्ली ब्रैकेट से करते हैं, इसलिए ये बनाने से एम्प्टी डिक्शनरी बनती है, एम्प्टी सेट नहीं बनता। इसीलिए हमें एम्प्टी सेट बनाने के लिए कुछ ऐसे लिखना पड़ेगा सेट। तो हम ऐसे एम्प्टी सेट बना सकते हैं। अब हमारा जो टाइप है वो सेट होगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो क्लास सेट। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं इसमें, but let me tell you कि अगर आपको सेट बनाना है तो ऐसे आप बनाओगे एम्प्टी, ठीक है। अब एक्सेस कैसे कर सकते हो आप सेट आइटम्स को, ये भी मैं आपको बता दूं। एक फॉर लूप की सहायता से मैं कह सकता हूँ फॉर वैल्यू इन इन्फो, Print value and that's it ठीक है? फॉर इन लूप आप यूज़ कर सकते हो सेट के साथ। इसको रन करूँगा तो कार्ला 19 ये किसी भी ऑर्डर में आपको देखने को मिलेंगे। मैंने ये बात क्यों बोली किसी भी ऑर्डर में देखने को मिलेंगे? क्योंकि सेट ऑर्डर मेंटेन नहीं करता है, ठीक है? सेट का काम ये है, झोले में वैल्यू डाल दी और एक बार आएगी वैल्यू बस। अगर आपने झोले में दो फ़ोन डाले, दो आईफोन डाले तो वो एक हो जाएगा, ऐसा समझ लो आप, ठीक है? एक आईफोन गया आपका। तो इसीलिए आप लोग जो है जब भी वैल्यूज़ ऐड कर रहे हो सेट के अंदर, वो रिपीटेड रिपीटेटिव आपको देखने को नहीं मिलेंगी कभी भी, ठीक है? तो ये चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए। तो ये देखो आउटपुट मेरा कुछ और आ रहा है, यहाँ पर कुछ और दिख रहा है, हो सकता है आप रन करो तो कुछ और हो। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि सेट में हमको जो वैल्यूज़ हैं उनका ऑर्डर मेंटेन करके नहीं देता है Python, ठीक है? तो ये चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए। अगर आपने अभी तक जो है ये एक्सेस नहीं करी है Playlist, तो इसको ज़रूर करना, क्योंकि अगले वीडियो में मैं सेट्स के बारे में और भी खुलासे आपको बताने वाला हूँ। सेट्स के बारे में मैं आप लोग को बताऊंगा कि कौन कौन से मेथड्स हैं, किस तरह से यूनियन इंटरसेक्शन वगैरह निकाला जाता है। अगर आपने सेट थ्योरी पढ़ी है तो आपको पता होगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, और अगर नहीं पढ़ी है ना तो अगले वीडियो में मिलना आपको यूनियन क्या होता है, इंटरसेक्शन क्या होता है, ये सब आप लोग को मैं अगले वीडियो में क्लियर कर दूंगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। अगर आपने Playlist एक्सेस नहीं करी तो इसे बुकमार्क और सेव कर लें। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.